6 साल से law पढ़े और ये चीज मुझे आज अपता चल रही कि इंडिया की इंडिपेंडेंस 99 एर्स की लीस पर है अंग्रेश जब चाहे वापस आ सकते हैं वहाँ की क्वीन के पास हमारी सिटिजन्शिप है और इसलिए तो हम उनके बनाए हुए laws आज भी फॉलो करते हैं हम आज भी अंग्रेश की गुलाम हैं अंग्रेश चले गए हाई गलत फेर्म या काफी छोड़ गए नहीं ये सब controversy theories इनका वास्तविक्ता से कोई लेना दरह नहीं है इंडियन independence को लेकर 1947 में transfer of power agreement sign किया गया था जिसके बाद England का इंडिया पे zero कोई control या say नहीं रहे गया और इंडिया के maximum laws इंडियन parliament ही बनाती है कुछ British द्वारा बनाया गया law हम इसलिए follow करते हैं कि हमने ही कहा था कि जब तक उन law के जगा हम new law ना बना ले उन में required changes करके चला सकते हैं तो इंडिया अजाद है और रहेगा गलत फेमी थी तो उमीद करते हैं चले गई होगी